सर्दी, खांसी, जुकाम, खराश, छाती में जमा हुआ सारा बलगम पिघला करके बाहर निकालेगा और खांसी जुकाम को ये जड़ से खत्म करेगा। खांसी की वजह से गले में खराश हो जाती है, जो इन्फेक्शन हो जाता है, उस इन्फेक्शन को भी ये जड़ से खत्म करेगा। तो नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा काली मिर्च। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने आठ से दस दाने काली मिर्च के ले लिए हैं और अब इसके बाद में हमें दूसरी सामग्री लेनी है, वो है दोस्तों लौंग। ये जो दोस्तों काली मिर्च और जो लौंग होता है, ये एंटीबैक्टीरियल के तरीके से काम करता है, एंटी फंगल के तरीके से काम करता है और एंटीबायोटिक के तरीके से ये काम करता है। हर तरीके के बैक्टीरिया को, इन्फेक्शन को जड़ से खत्म करने की ये ताकत रखता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सात से आठ लौंग ले लिए हैं। और दोस्तों खांसी जुकाम कितनी भी भयंकर हो, आपको एक बार में ही आराम मिलेगा। सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में अक्सर लोगों को सर्दी खांसी जुकाम हो जाती है, बहुत परेशानी हो जाती है जब बहुत ज़्यादा खांसी जुकाम बढ़ जाए और दम भी फूलने लगता है। इस नुस्खे का इस्तेमाल करेंगे तो आपको ना तो दम फूलेगा और ना ही खांसी जुकाम आएगा आपको, यानी कि आपको जल्द से जल्द आराम मिलेगा। अब हमें क्या करना है, बिल्कुल धीमी आंच पर आप इसे भून लीजिए। दोस्तों ये जो मैं नुस्खा बता रही हूँ, इसको बच्चे, बूढ़े, बड़े सभी लोग ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। कितना लेना है, कैसे लेना है, मैं वीडियो में बताऊंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने काली मिर्च को और लौंग को अच्छे से भून लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम डालेंगे ये हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है और इसको भी हम ऐसे ही गर्म तवे पर रोस्ट कर लेंगे, यानी कि भून लेंगे। इसको हमें गैस पर नहीं रखना है क्योंकि अभी तवा हमारा गर्म है, तो इसमें हम हल्दी को डाल करके इसको हम भून लेंगे। तब तक हम हल्दी को तवे पर छोड़ देंगे और हमें लेना है इमाम दस्ता। तो यहाँ पर इसमें हम क्या करेंगे, इस काली मिर्च का और लौंग का हम बना लेंगे पाउडर। दोस्तों बहुत पेटेंट दवा मैं आपको बता रही हूँ। ये जो नुस्खा है खांसी जुकाम को जड़ से खत्म करने में बहुत तेजी से मदद करता है और ये आजमाया हुआ नुस्खा है, इसलिए आप इसका इस्तेमाल करिए और ट्राई जरूर करना, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसका क्या करूंगी, एक बारीक सा पाउडर बना लूंगी। दोस्तों इस नुस्खे को आप जैसे ही इस्तेमाल करेंगे, चाहे फिर बच्चों को या बड़ों को, किसी को आप दे देंगे, आप देखना पांच मिनट के अंदर आपको आराम मिलेगा। खांसी तो जितनी भी खांसी आ रही हो, कितनी भी आपको भयंकर खांसी आ रही हो या फिर गले में खराश हो, तुरंत आराम मिलेगा, देन देयर. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पाउडर बना लिया है। अब ये जो हल्दी है ये भी हमारी भुन चुकी है, इसको भी हम इसी के साथ में मिक्स कर लेंगे।
इस तरीके से आप पाउडर को बना करके किसी भी एयर टाइट डिब्बी में भर करके आप रख सकते हो, क्योंकि सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में ये सर्दी, जुकाम, खांसी, गले में खराश, इन्फेक्शन, ये तो सब लगा ही रहता है। जो ये हल्दी पाउडर है ये भी एंटीबायोटिक की तरीके से काम करता है, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और इससे गले में इन्फेक्शन, सूजन, एलर्जी सब खत्म हो जाएगी। आप ट्राई करके देखना, कितनी भी भयंकर खांसी हो, कितना भी भयंकर आपके जुकाम हो, गले में खराश हो, बिल्कुल आराम मिलेगा। दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना, इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैंने सारा चूरन अच्छे से एक कटोरी में रख लिया है। आप इस टाइप से थोड़ा ज़्यादा सा बना करके एक किसी एयर टाइट डिब्बी में रख लीजिए, ये बिल्कुल भी खराब नहीं होता, पूरी सर्दियां आपके आराम से कट जाएंगी। जब कभी भी खांसी जुकाम आपको लगे तुरंत आप इस चूरन को खा लीजिए। तो चलिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बना करके दिखा दे रही हूँ। तो यहाँ पे एक बार की खुराक मैं आपको दिखा रही हूँ, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जब कभी भी खांसी जुकाम आ जाए या फिर आपके बहुत ज़्यादा गले में खराश, इन्फेक्शन, एलर्जी है, तो आप इस पाउडर को दूसरी एक कटोरी में लीजिए इस तरीके से और ले करके आप इसमें क्या करें, डाल दें शहद। शहद थोड़ा ज़्यादा से डालें ताकि बच्चे भी इसको बड़े आराम से खा सकें, क्योंकि कोई भी दवाई बच्चे खाने में बहुत दिक्कत देते हैं। तो ये जो आपको मैं बता रही हूँ, बच्चे बड़े आराम से खा लेंगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी और खांसी जुकाम में बच्चों को पूरा आराम मिलेगा। अब इस नुस्खे से आपको खांसी जुकाम में तो आराम मिलेगा ही मिलेगा, छाती का जमा हुआ सारा बलगम भी निकलेगा। दोस्तों आप लोग छोटे छोटे बच्चों को क्या करते हैं, जब जुकाम खांसी हो जाता है या फिर पेट में गैस बन जाती है तो सीधे डॉक्टर पास भागते हैं। नहीं, आप ये देसी दवाइयों का इस्तेमाल करिए, होममेड चीज़ें एक भी नुकसान नहीं करती हैं और आप देखना कितनी फ़ायदेमंद होती हैं। इससे आपके बच्चे का खांसी जुकाम भी सही होगा और पेट का डाइजेशन भी अच्छा होगा, यानी कि पेट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरीके से आप इसको क्या करें, इसका बनाइए, पाउडर डालिए, शहद डालिए, मिक्स करिए और इसका बच्चों को आप क्या करें, थोड़ा सा यानी उंगली से आप चटा दें। बिल्कुल जैसे छः महीने का बच्चा है, आठ महीने का बच्चा है, तो आप उंगली में लीजिए और इसको बच्चे को चटा दीजिए। इस तरीके से आप बच्चों को दो से तीन बार चटाइए और बड़े लोग ले रहे हैं तो इतना सा पूरा घोल लीजिए और घोल ले करके आप इसको खा जाइए। ये देखिए इस तरीके से बच्चे को बस उंगली में लेना और इस तरीके से बच्चे को चटा देना, बस उसके बाद में कुछ नहीं है। और बड़े लोग भी क्या करें, इतना पूरा जितना मैंने बनाया है पूरा एक चम्मच भर करके इसको खा लीजिए और इसको आप इसके खाने के बाद पानी ना पिएं, इसको खा लीजिए और फिर धीरे धीरे इसको अपने आप से घुल करके अंदर जाने दीजिए। जब ये गले से होते हुए जाएगा तो आपके इन्फेक्शन को ख़त्म करता हुआ जाएगा। आप देखना बिल्कुल एंटीबैक्टीरियल तरीके से काम करता है। और दोस्तों हर तरीके के इन्फेक्शन को ये खत्म करता है, ठीक है ना। इसके बाद में आपको पानी वगैरह कुछ नहीं पीना है आधे घंटे तक, और उसके बाद में आप पानी पी सकते हो, ठीक है। इसके बाद में आपको क्या करना है, इसका जो सेवन है पूरे दिन में आपको तीन बार करना है। तीन बार इसको खाइए और आप देखना एक दिन में ही आपको आराम मिलेगा। आपके छाती में जमा सारा बलगम पिघल करके बाहर निकलेगा और खांसी जुकाम आपकी एक दिन में ही ठीक हो जाएगी। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल जड़ से नहीं खत्म हुई है तो एक दिन इसका और सेवन कर लेना, आप देखना बिल्कुल जड़ से खत्म होगा। वैसे तो आपको एक दिन में ही आराम मिल जाएगा, क्योंकि मुझे तो एक दिन में ही मेरी फैमिली में सबको आराम मिल जाता है। तो दोस्तों इस नुस्खे को आप जरूर इस्तेमाल करें, बच्चे बूढ़े जवान आप अपनी पूरी फैमिली को दे सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ दोस्तों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।